हेलो फ्रेंड्स, मैं सुषमा Healthy Sansaar में आपका स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम डायबिटीज़ के विषय में जानेंगे। डायबिटीज़ क्या होता है, कितने प्रकार का होता है और इसके लक्षण क्या हैं। इससे ज़्यादा मैं बताना भी चाहूँ तो आपके पास सुनने का समय नहीं है और न ही पेशेंस है। यह वीडियो उन लोगों के लिए ज़्यादा ज़रूरी है जिन्हें डायबिटीज़ नहीं हुआ है। सभी को इसका ज्ञान होना चाहिए ताकि वे इस बीमारी से बच सकें। बहुत ही टेंशन वाला रोग है यह। यह बच्चों और 20 वर्ष के जवानों में भी देखने को मिलता है। डायबिटीज़ की स्थिति में ब्लड में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है। यह एक ऐसा रोग है जिसे कंट्रोल तो किया जा सकता है पर पूरी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता। यदि वक्त रहते इसे नियंत्रित नहीं किया गया तो इसके परिणाम जानलेवा होते हैं। डायबिटीज़ क्या है? ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाना डायबिटीज़ कहलाता है। यह समस्या तब उत्पन्न होती है जब इंसुलिन की कमी हो जाती है। इंसुलिन का निर्माण अग्न्याशय में होता है, अर्थात पैंक्रियाज में होता है। कार्ब्स को ऊर्जा देने वाले भोजन के रूप में जाना जाता है। जो हम कार्ब्स खाते हैं उससे हमें ग्लूकोज मिलता है। डाइजेशन के बाद यह ग्लूकोज रक्त में चला जाता है। इस ग्लूकोज को हमारे शरीर के करोड़ों कोशिकाओं तक पहुंचाना होता है, जिससे हमारी कोशिकाएँ ग्लूकोज को जलाकर शरीर को ऊर्जा प्रदान करें। यह कार्य तभी संभव है जब हमारे शरीर में पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन का उत्पादन हो। इंसुलिन ही ग्लूकोज को शरीर की कोशिकाओं तक पहुंचाने में मदद करता है। इंसुलिन की कमी होने से ग्लूकोज रक्त में ही एकत्रित होने लगते हैं। ऐसे में व्यक्ति को ऊर्जा नहीं मिल पाती और वह डायबिटीज़ का रोगी हो जाता है। डायबिटीज़ तीन प्रकार के होते हैं। Type one diabetes. Type one diabetes में शरीर इंसुलिन बिल्कुल ही नहीं बना पाता। प्रतिरक्षा प्रणाली यानी हमारी हमारी इम्यून सिस्टम अग्न्याशय में मौजूद बीटा सेल्स को नष्ट कर देती है, जबकि इन्हीं बीटा सेल्स के द्वारा इंसुलिन का निर्माण होता है। यह किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकता है, पर बच्चों और युवाओं में यह ज़्यादा देखने को मिलता है। इसके रोगी को रोज़ाना इंसुलिन लेनी पड़ती है। यह जेनेटिक भी हो सकता है। टाइप टू डायबिटीज़, इसमें शरीर या तो इंसुलिन उचित मात्रा में बनाता ही नहीं है, या इंसुलिन तो बनता है बट इसका इस्तेमाल नहीं कर पाता है। यह डायबिटीज़ सबसे कॉमन है और यह किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकता है। जेस्टेशनल डायबिटीज़, यह डायबिटीज़ महिलाओं में गर्भावस्था के दौरान होता है। डिलीवरी के बाद यह अपने आप ठीक हो जाता है। इसके होने के बाद टाइप टू डायबिटीज़ का खतरा बढ़ जाता है। कई बार गर्भावस्था के दौरान टाइप टू डायबिटीज़ भी हो जाते हैं। जेस्टेशनल डायबिटीज़ के कई कारण हैं, जिनमें से मोटापा, हाई ब्लड प्रेशर, गर्भवती महिला का उम्र ज़्यादा होना, जेनेटिक रीज़न, यदि पहले कभी मिसकैरेज हुआ हो या पीसीओएस की समस्या हो तो जेस्टेशनल डायबिटीज़ का चांस रहता है। डायबिटीज़ के लक्षण टाइप वन और टाइप टू दोनों डायबिटीज़ के लक्षण एक जैसे ही होते हैं। किसी भी प्रकार के डायबिटीज़ के लक्षण रक्त और पेशाब में ग्लूकोज के लेवल बढ़ने से संबंधित होते हैं। डायबिटीज़ में शरीर डिहाइड्रेट हो जाता है, इस कारण बहुत प्यास लगती है। ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा अधिक होने के कारण किडनी को रक्त साफ करने के लिए अधिक काम करना होता है। यूरिन के द्वारा अतिरिक्त शुगर को शरीर से बाहर निकालना होता है, इसलिए बार-बार पेशाब आने की समस्या रहती है। प्यास बहुत ज़्यादा लगती है और बार-बार पेशाब आता है। यही मधुमेह का यानी डायबिटीज़ का मुख्य लक्षण है। कोशिकाओं में ग्लूकोज नहीं पहुंचने के कारण शरीर में ऊर्जा की कमी हो जाती है, जिससे हमेशा थकान महसूस होता है और भूख बहुत ज़्यादा लगती है। आइए मधुमेह के लक्षण को संक्षेप में देखते हैं। शरीर में पानी की कमी, बहुत ज़्यादा प्यास का लगना, पहले से अधिक पेशाब आना, भूख बहुत ज़्यादा महसूस होना, वजन का कम होना या वजन का बढ़ जाना दोनों संभव है। यदि घाव हो जाए तो वह जल्दी भरता नहीं है। थकान बहुत महसूस होती है, चक्कर, चक्कर भी बहुत आते हैं, उल्टी जैसा महसूस होता है या मतली आती रहती है, मुंह ड्राई रहता है, हमेशा मुंह में ड्राइनेस रहता है, हाथ पैरों में झुनझुनी होना या सुन्न हो जाना, आँखों की रोशनी भी कम होने लगती है, हाथ पैर और गुप्तांगों में खुजली वाले जख्म होने लगते हैं। इस तरह के लक्षण हो तो आप डायबिटीज़ का टेस्ट ज़रूर करवाएं। कई बार कोई इनमें से कोई भी लक्षण नहीं दिखते हैं और लोगों को डायबिटीज़ रहता है। ऐसे में ज़रूरी है कि 40 के, अगर आपकी उम्र 40 के करीब पहुंच रही है तो एक बार साल में एक बार ज़रूर डायबिटीज़ का टेस्ट करवाएं। आपको यह जानकारी उपयोगी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।